आज बड़ा हसीन दफाक है, आज हमारे साथ दुर डॉक्टर साब हैं, उनके अबबा मेरे डॉक्टर रहे हमेशा से मेरे लेंस और मेरी आंकों के कोई भी मसले हो तो मैं हमेशा उन ही को दिखवाने जाती हूँ, डॉक्टर शहजाद के बेटे, डॉक्टर हारिस शहजाद हम असाथ लेकुम, कैसे आप, मुझे सबस्बा पता चला कि, अरे ये तो मेरे जानने वाले हैं, बता भी देना, लोगों को हम सोर्स पे ही बुलाया आगया, बिल्कुल, मैरे पे आया है, कैसे जॉक्टर आप, चिक्चा के हैं, अच्छी ये तो मैंने वजुआती है, तो सुन लगा लगा है, तो मुझे भी लगा है, मुझेश वी लगा है, ये ये एक एक इस फाइख सा बसूजिशन तो है, आजकल के माना में देखा गया है, बच्चे बहुत सारा चिश्म लगा रहे हैं, बहुत जाधा हो गया है और पेरंट्स कंपलें करते, देखा कि जो बच्च पड़ाई की, ब्रेक लिया, सीधे फोन पे आगे, और तब भी करीब के काम हो रहे हैं, ये भी बच्चे बाहर नहीं जा रहे हैं, तो मुस्तकिल आपका चश्मा बढ़ते ही चले जा रहे हैं, ये जो सवाल है कि क्या मॉबाइल फोन और आईपैड और टाबिट से आंके खरा हो गए हैं, जैसे मेरी आपकी उमर में, अगर हम लोग आईपैड ये फोन यूस करते हैं, इससे माही नज़र कमजोर नहीं होगी, अच्छा, मगर बच्पन से एज 4-5 से लेके, एज 18-19 तक, अगर आपकी नज़र कमजोर होगी, चश्मा आएगा और वो उतरेगा नहीं, इसका मतलब के बच्चों को अवाइड किया जाए कि जो उनको आइपैड और मोबाइल पे लगाए होते हैं, जो चोड़ें जल्दी से, बिल्कुर चोड़ें, बिकॉस जो टाइम हमारे टाइम में हम भाजा के खेलते हैं थे धूप में, अब तो साइस ये प्रूफ कर दिय है कि जिन बच्चों को धूप नहीं मिलती है, और सारा वक करीब का काम पढ़ा ही कर रहे हैं, उनकर नमबर आजाते हैं